भारत सरकार ने पूर्णकालीन बजट पेश की है 2023-24 की, जिसमें छठे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जो हैं, जो पूर्णकालीन बजट, पाँचों साल पूर्णकालीन बजट करके पूरा कर चुकी हैं, कर चुकी हैं। आइए हम इस संबंध में बजट में किसको क्या फ़ायदा हुआ, किसको क्या नुकसान हुआ, किसको कितना घाटा लगा, क्या किसको मिल रहा है, हम इस समय पहुँचे हुए हैं जानकारी के लिए प्राइवेट सेक्टर निजी शिक्षण संस्थान के डीएवी पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल एस भुजल जी के पास। आइए हम उनसे जानते हैं कि उनको इस बजट से क्या मतलब बेनिफिट मिला हुआ है।
देखिए, ये जो बजट है ये फ्यूचरिस्टिक है, जो भविष्य के लिए है, और जो नरेंद्र मोदी जी का और निर्मला सीतारमण जी का ये है कि आगे के लिए जो इलेक्शन भी है और ग्रोथ भी जो ज़रूरत है और करप्शन को ख़त्म करने के लिए उसके लिए है, तो इसलिए ये इसको हम लोग बोल सकते हैं भविष्य का बजट बजट है।
वहीं निर्मला सीतारमन जी ने बजट पेश करते हुए माने जो भी रोजगार के क्षेत्र में क्या दिए, वहीं पे स्केल माने इनकम टैक्स में क्या रिबेट दिए, जो तीन अढ़ाई लाख से बढ़ाकर साढ़े सात लाख तक किए।
देखिए, ये यदि हम लोग अढ़ाई लाख नहीं है, पहले हम लोग जो टोटल जो है टैक्स में जो है पाँच लाख तक था, अभी सात लाख तक किया गया। ये अच्छा है। इसमें क्या है कि जो करदाता है वो सही से क्या होगा कि ये कर छुपाएगा नहीं और सही से देगा, और इसमें लोग को भी अच्छा रहेगा कि इनकम के साथ साथ जो है एग्जेम्पशन लिमिट बढ़ेगा तो सब लोग जो है खुशी से देंगे, तो अच्छा से सबको बेनिफिट मिलेगा।
वहीं पर इस बजट में भी महँगाई पर कोई चर्चा नहीं की गई और महँगाई पर कोई खास ध्यान नहीं दिया गया, जो दिन प्रतिदिन महँगाई बढ़ती जा रही है। जैसे बहुत सारे आम जन भी मांग करते हैं कि पेट्रोल पेट्रोलियम पदार्थ को जीएसटी में लाया जाए।
ये देखिए, ये जो हम लोग जो इन्फ्लेशन, जो हम लोग का महँगाई जो है, ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, क्योंकि इंटरनेशनल जो सिचुएशन है, जो यूक्रेन वार है और सब जो बहुत सारे जो प्रोडक्शन जो है एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, इसलिए उसके लिए एक लॉन्ग रन प्लानिंग चाहिए। और मुझे लग रहा है कि ये जो बजट में जो प्रोविज़न रखा गया उसका इम्पैक्ट जो है बाद में आएगा।
वित्त मंत्री वित्त मंत्री ने अपने पूर्णकालिक बजट पेश की है, जिसमें महँगाई पर कुछ भी जिक्र नहीं किया गया है महँगाई कंट्रोल के लिए। इस पर आप क्या कहेंगे?
इस बजट में नौजवानों के लिए कुछ नहीं है। महँगाई अपनी चरम स्थिति पर है। अगर महँगाई कंट्रोल करना होता तो पेट्रोल और डीजल को जीएसटी में लाया जाता, जो इस बजट में नहीं है। और रोज़गार पैदा करने के लिए भी कुछ इस बजट में नहीं किया गया है, जिससे हमको लगता है कि महँगाई कंट्रोल होगी ना रोज़गार पैदा होगा।
तो क्या महँगाई से बिजनेस पर भी असर पड़ रहा है? व्यापारों
बिजनेस में असर पड़ नहीं रहा, बहुत पड़ रहा है बिजनेस में असर। महँगाई चरम पर है, जिसको कंट्रोल करने के लिए इस बजट में सरकार की तरफ से कोई भी कदम नहीं उठाया गया है।
वर्तमान में केंद्र सरकार द्वारा जो बजट पेश किया गया है, वह युवाओं के लिए नहीं है और युवाओं के हित के लिए नहीं है। मैं कहना चाहता हूँ कि बेरोजगारी की समस्या इससे और भी देश में बढ़ेगी और रोज़गार की तलाश में युवा भटक रहे हैं अलग अलग स्टेट में, लेकिन कहीं भी उनको खाली हाथ लग रहा है और सरकार को इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। खासकर बीएड किए हुए बच्चे ट्रेनिंग लेकर, प्रशिक्षण लेकर जानकारी लेते हुए भी रोज़गार की तलाश में अलग अलग कंपनियों में भटक रहे हैं, जॉब की तलाश में भटक रहे हैं, लेकिन उनको रोज़गार नहीं मिल पा रहा है। सरकार को इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। सुजीत कुमार।
महिलाओं के लिए बड़े तोहफे का ऐलान किया गया है। वित्त मंत्री ने महिलाओं के लिए बचत योजना की घोषणा की है। महिलाएँ सम्मान बचत पत्र योजना शुरू विशेषकर आर्थिक रूप से मजबूत होगी। इसमें महिलाओं को दो लाख की बचत पर सात पॉइंट पाँच फीसदी की दर से ब्याज मिलेगा।